आज का विचार 107.8 FM हिम्गिरी की आवाज आपकी अपनी आवाज पर आज का विचार लालच से प्रेरित होकर कोई भी अनावश्यक कदम नहीं उठाना चाहिए और कोई कदम उठाने से पहले भली बांती सोच लेना चाहिए चलिए एक कहानी के जरिये समझते हैं एक दिन एक सियार किसी गाउं से गुजर रहा था उसने गाउं के बाजार के पास लोगों की एक भीड देखी कौतुहल वर्ष वह सियार भीड के पास यहां देखने गया कि क्या हो रहा है सियार ने वहाँ देखा कि दो बकरे आपस में लड़ाई कर रहे थे दोनों ही बकरे काफी तगड़े थे इसलिए उनमें जबरदस लड़ाई हो रही थी सभी लोग जोर जोर से चिला रहे थे और तालियां बजा रहे थे दोनों बकरे बुरी तरह से लहुलोहान हो चुके थे और सडक पर भी खून भहरा था जब सियार ने इतना सारा ताजा खून देखा तो अपने आपको रोक नहीं पाया वह तो बस उस ताजे खून का स्वाद लेना चाता था और बकरों पर अपना हाथ साप करना चाता था सियार ने आओ देखा न ताओ और बकरों पर तूट पड़ा लेकिन दोनों बकरे बहुत ताकतवर थे उन्होंने सियार की जमकर धुनाई की जिससे सियार वहीं ढेर हो गया इसलिए कहते हैं लालच में कोई भी कदम नहीं उठाना चाहिए कुछ भी कदम उठाने से पहले सोचना समझना बड़ा जरूरी है सुनते रही हिंगरी की आवाज आपकी अपनी आवाज